नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण। दोस्तों, जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, व्यूवर्स हैं, दोस्तों काफ़ी लोगों की रिक्वेस्ट थी कि मैं फ़ोटोग्राफी पर वशीकरण की वीडियो बनाऊं, तो आज की वीडियो उन्हीं लोगों के लिए है। कुछ भी खर्च किए बिना, बिल्कुल फ्री में और बिना वक्त गंवाए, सिर्फ कुछ ही समय में जो वशीकरण आप कर सकते हैं, वह वशीकरण बहुत ही सरल ढंग से किया जाने वाला वशीकरण आज मैं आपको दोस्तों बताने जा रही हूँ। लेकिन इससे पहले मैं कह दूँ कि जो भी नए आए हैं मेरी चैनल पर, प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब अवश्य ही कर लें ताकि मेरी जानकारियाँ आप तक बहुत ही आसानी से पहुँचती रहें। अभी कितनी बार दोस्तों ये हो रहा है, कुछ एक ऐसे लोग हैं जिनके फ़ोन कॉल्स बहुत आ रहे हैं, उन्होंने कोई कोई वीडियो देखी है और उस वीडियो के ऊपर से वो क्वेश्चन पूछ रहे हैं। मैं उनसे कह रही हूँ कि आप चैनल पर जाओ, आपके जितने ही क्वेश्चन हैं वो सबके आंसर आपको मिलेंगे, क्योंकि लगभग लगभग सारे ही सब्जेक्ट्स पर मैं वीडियो बना रही हूँ और डाल रही हूँ। तो आप यदि सब्सक्राइब करते हैं तो आपको सारे ही सब्जेक्ट की, सारी ही आपकी समस्याओं का समाधान आपको मिलेगा जब आप चैनल पर जाएंगे, क्योंकि उसके अंदर काफ़ी वीडियोस पड़ी हुई है। एक आधी वीडियो देखेंगे, एक दो वीडियो, और आप उससे मुझसे फ़ोन करते हैं और उसका समाधान पूछते हैं, तो आपको ये ना करना पड़े, इसलिए भी मैं कहती हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब अवश्य ही कर लें ताकि सारी जानकारियाँ जो भी मैं वीडियोस डालती हूँ, सारी की सारी वीडियोस आप बहुत अच्छे से देख सकें और आपको सॉल्यूशन मिल सके। और इसके बावजूद भी यदि आपको कोई डाउट रह जाता है कहीं पर भी, तो फिर मुझे फ़ोन अवश्य ही करें, मैं आपको जवाब ज़रूर दूंगी, आंसर ज़रूर दूंगी। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बहुत ही आसान तरीका है फोटोग्राफी पर कैसे आपको करना है वशीकरण, वो मैं आपको बता देती हूँ। बहुत ही आसान तरीका है करने का। आप दोस्तों या तो ब्रह्म मुहूर्त इसके लिए फाइनल कर दें, सुबह का समय, या फिर रात को 11 बजे के बाद। मतलब समय वो पसंद करें दोस्तों जब आपके दिमाग को बाहर की कोई भी चीज़ डिस्टर्ब ना करे, आप कंप्लीट अकेले हो, एकदम शांत माहौल में आप बैठे हो, बंद कमरे के अंदर आप बैठे हैं। कमरे के अंदर दोस्तों आप और आपके, आपको जिसका वशीकरण करना है सिर्फ उसकी तस्वीर हो, बिना मतलब की ज़्यादा चीज़ें कमरे में ना हो।
अब आप सोचेंगे क्यों मैं आपको ऐसा बताती हूँ, चीज़ों से आपको क्या डिस्टर्बेंस होता है। दोस्तों, आपकी बॉडी से जो पावर, जो एनर्जी निकलती है वो बहुत बहुत सारी चीज़ें उसे एब्सॉर्ब कर जाती हैं। इसीलिए ध्यान में, साधना में, वशीकरण में मैं हमेशा बताती हूँ, एक तो आपको डिस्टर्ब नहीं होगा किसी का, ताकि आप जो काम कर रहे हैं, जो भी आप मंत्र जाप कर रहे हैं, उसमें आपको किसी का डिस्टर्बेंस ना हो, आपका ध्यान जो है वो भटके नहीं, एक जगह लगा रहे, एक जगह एकदम फिक्स कंसंट्रेशन। बिकॉज मैंने पहले भी अपनी काफ़ी वीडियोस में बताया है कि वशीकरण जो मंत्रों के द्वारा सिद्ध कर रहे हैं आप, जो त्राटक के द्वारा सिद्ध कर रहे हैं आप, उन सब में आपका खुद का ध्यान होना, आपका खुद का कंसंट्रेशन पावर होना बहुत ही आवश्यक है। वैसे मैं ऐसे भी वीडियो बनाने वाली हूँ दोस्तों जिसमें आपको ध्यान की भी कोई आवश्यकता नहीं होगी। अमुक चीज़ें ऐसी होती है दोस्तों, आपको सिर्फ उसे लाना है और मैं जैसे बताती हूँ ऐसे किसी को भी दे देना है, उसके सिर पर आपको फेंक देना है, फूंक मार करके दे देना है और आपका वशीकरण सिद्ध हो जाएगा। लेकिन आज जो मैं आपको बताने जा रही हूँ फोटोग्राफी पर कैसे करें वशीकरण। तो दोस्तों बिल्कुल एकांत का कोई कमरा पसंद करें, ब्रह्म मुहूर्त अगर आप पसंद करते हैं तो सुबह जब आप उठते हैं बिल्कुल किसी से कोई बात ना करें, जिसे आप कहते हैं मौन रहना। बिल्कुल मौन रहें जब तक आप पूजा में, आप इस वशीकरण की क्रिया में नहीं बैठ रहे हैं। ये क्रिया हो जाने के बाद ही आप किसी से बातचीत करें, बिल्कुल मौन ही रहें जब तक आप इसकी शुरुआत नहीं कर देते हैं। यदि आप रात का समय पसंद करते हैं, रात को 11 बजे के बाद में, तो कोई बात नहीं, पूरा दिन आप मौन नहीं रह सकते हैं, लेकिन कम से कम बोलें। आपके अंदर की जो ऊर्जा है उसको अपने अंदर ही बनाए रखें, आपका जो कंसंट्रेशन पावर है उसको ज़्यादा यहाँ वहाँ ना भटकाएं, बराबर। तो दोस्तों आपको करना क्या है, सामने जो भी लेडीज़ हो या जेंट्स हो, अगर लेडीज़ से कोई अपनी माता है, बहनें हैं, इनमें से कोई कर रही है और सामने किसी जेंट्स का फ़ोटो है, बिल्कुल आपको वो फ़ोटो को अपने सामने रखना है, बिल्कुल सामने, बराबर। कोई अगर भाई है, इन्हें किसी का करना है वशीकरण, तो वह भी जिस भी महिला पर, जिस भी लड़की पर वशीकरण करना चाहते हैं उसकी तस्वीर बिल्कुल अपने सामने रखें। कुछ देर के लिए दोस्तों अपनी जो सांस है उसका जैसे प्राणायाम की तरह लंबी लंबी सांस लें, इस टाइप से, ज़्यादा नहीं तो दो मिनट ही आप कर लें ताकि आपका ध्यान एकाग्र हो सके।
इसके बाद दोस्तों, सामने वाले की तस्वीर पर, उसकी भ्रुकुटी पर, यहाँ मस्तक के बिल्कुल बीचों बीच आपको अपना ध्यान कंसंट्रेट करना है। कहाँ करना है? दोनों आँखों के बीच में, यहाँ ऊपर मस्तिष्क के भाग में, भ्रुकुटी में अपना ध्यान, अपनी नज़रें गड़ा देनी है। समझ गए आप? बिल्कुल शांति से। दिमाग को अब आपको कहीं भटकाना नहीं है, बस एक ही जगह, एक ही जगह आपको कंसंट्रेट करना है। और उसके बाद दोस्तों आपको सामने वाले को ऑर्डर करना है कि आप मुझे चाहते हैं, आपको मुझे चाहना ही होगा, आपको मुझसे मिलना ही होगा। यही सेंटेंसेस या इससे मिलते जुलते सेंटेंसेस जो आपको उचित लगे, लेकिन आपको उसे ऑर्डर करना है, मतलब कि आपको मेंटली उसे अट्रैक्ट करना है अपनी तरफ। और इसके बाद आपको सिर्फ एक शब्द बोलना है, लेकिन बहुत ध्यान से, शांति से, पूरा ध्यान लगाते हुए, और वह शब्द है दोस्तों, ओम मांडरो। क्या कहना है? ओम मांडरो। 500 बार दोस्तों आप इस शब्द को बोलें, 500 बार, 5000। इसके बाद दोस्तों आप उस तस्वीर को जहां आप सोते हैं या अपने तकिए के नीचे रख लें या कहीं पर भी सुरक्षित जगह पर रख दें, और आप उस व्यक्ति का ध्यान करते रहें सतत। थोड़ी देर ही करें, जितना ज़्यादा हो सके आप अगर ध्यान करते हैं अच्छा रहेगा। लेकिन इस विधि को करने के बाद आप खुद देखेंगे कि सामने वाला इंसान किस तरीके से आपके ऑर्डर को मानता है, किस तरीके से वो आपको फॉलो करने लग जाता है, किस तरीके से वो आपकी तरफ अट्रैक्ट होता है। करें दोस्तों, करने में कोई हर्ज नहीं है, बस आपके इरादे गलत ना हो। गलत इरादे को रख करके कभी कोई भी किया गया काम दोस्तों सफल नहीं होता है, और अगर हो गया तो आप ही को पछताना पड़ेगा।
तो दोस्तों करें, बहुत ही सरल से सरल उपाय आपको मैं बताती हूँ। कितने ऐसे भी दोस्तों उपाय बताती हूँ जो बड़ी साधनाएं हैं, जिनको करने के बाद लाइफ टाइम वो पावर आपके पास आ जाता है। ये ऐसे उपाय हैं दोस्तों जो आप एक व्यक्ति विशेष पर कर पाएंगे। ऐसा नहीं कि जिस इस मंत्र को आपने बोला तो इसके बाद और भी व्यक्तियों पर आप इसे कर पाएँ। हाँ, लेकिन जो दूसरे मैंने जो वीडियोस बनाई है कि अमुक के जो मंत्र हैं उनको आप सिद्ध कर लो, एक नहीं, एक के सिवाय अनेक, जिस पर भी आप चाहेंगे वशीकरण कर सकते हैं। तो ये सरल उपाय है एक व्यक्ति पर करने के लिए, लेकिन होता है और क्या होता है ये आप मुझे अवश्य ही बताइएगा कमेंट बॉक्स में लिख करके। तो करते रहें दोस्तों, खुश रहें। जय श्री कृष्ण।